नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia की खबरों में। देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ रही है। बीते 24 घंटे की बात करें तो देश में कोरोना के 3 लाख से ज्यादा मामले दर्ज किए गए हैं। लगातार तीसरे दिन ये आंकड़ा 3 लाख के पार पहुंचा है। शुक्रवार को 3,32,000 केस दर्ज किए गए थे और 2000 से ज्यादा लोगों की जान चली गई थी। महाराष्ट्र और दिल्ली समेत कई राज्यों में कोरोना बेकाबू होता नजर आ रहा है। आलम यह है कि अब अस्पतालों में बेड्स, ऑक्सीजन जैसी जरूरी चीजों की किल्लत होने लगी है। महाराष्ट्र में कोरोना का कहर लगातार जारी है। यहां बीते 24 घंटे में कोरोना के छियासठ हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं। वहीं चौहत्तर हजार से ज्यादा रिकवर हुए हैं। 700 से ज्यादा लोगों की जान चली गई है। महाराष्ट्र में अब भी एक्टिव केसेस 6 लाख से ज्यादा हैं, जबकि कुल कोरोना केसेस 41 लाख से ज्यादा हो गए हैं। महाराष्ट्र में अब कुल तिरसठ हजार से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। अकेले मुंबई में पिछले 24 घंटे में 7,000 से ज्यादा नए कोरोना केसेस सामने आए हैं। राजधानी दिल्ली में कोरोना का संकट हर दिन के साथ बढ़ रहा है। दिल्ली में बीते 24 घंटे में कोरोना के 24,000 से ज्यादा मामले सामने आए हैं और 348 की मौत हो गई है। दिल्ली में एक्टिव केसेस की बात की जाए तो यहाँ पर बयानवे हजार से ज्यादा एक्टिव केसेस हैं और इसी बीच दिल्ली में कई अस्पतालों में बेड्स की शॉर्टेज और ऑक्सीजन का कम स्टॉक लगातार चिंता बढ़ा रहा है। दिल्ली में हो रही बेड्स की कमी के बीच भारतीय सेना ने डीआरडीओ के साथ मिलकर एक 250 बेड की आईसीयू यूनिट तैयार की है। कोरोना के कारण जिन मरीजों की हालत गंभीर है उनका इलाज यहां किया जा सकेगा। उधर दिल्ली सरकार भी बेड्स और ऑक्सीजन को लेकर लगातार प्रयासरत है। यूपी में कोरोना के केस लगातार तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। बीते 24 घंटे में 37,000 से ज्यादा मामले सामने आए हैं, जो एक दिन में प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की सबसे ज्यादा संख्या है। वहीं कोरोना के चलते प्रदेश में 199 लोगों की जान चली गई। अकेले लखनऊ में कोरोना के 5,000 से ज्यादा मामले सामने आए हैं। उत्तर प्रदेश में शनिवार रविवार को वीकेंड कर्फ्यू रहेगा, जिसकी शुरुआत आज से हो गई है। इस दौरान साफ सफाई, सैनिटाइजेशन और सर्विलांस का अभियान चलाया जाएगा। उधर ऑक्सीजन टैंकरों को लेकर बोकारो से ट्रेन रवाना हो चुकी है। लखनऊ के लिए ये दूसरी ऑक्सीजन स्पेशल ट्रेन है। शनिवार को यूपी की राजधानी ये पहुंच जाएगी। भारतीय चीनी सीमा पर ग्लेशियर टूटने की घटना को गृहमंत्री अमित शाह ने संज्ञान में लेते हुए उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत को हर संभव मदद का आश्वासन दिया। गृहमंत्री ने आईटीबीपी को भी सतर्क रहने का निर्देश दिया है। दरअसल भारत चीन सीमा पर उत्तराखंड स्थित नीति घाटी के सुमना में शुक्रवार को ग्लेशियर टूटने की घटना हुई, जिसके बाद मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने अलर्ट जारी कर दिया। जिला प्रशासन और बीआरओ के संपर्क में रहकर मुख्यमंत्री हादसे की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। मुख्यमंत्री ने ट्वीट कर कहा, जिला प्रशासन को मामले की पूरी जानकारी प्राप्त करने के निर्देश दिए गए हैं। एनटीपीसी एवं अन्य परियोजनाओं में रात के समय काम रोकने के आदेश दे दिए गए हैं ताकि कोई अप्रिय घटना न हो पाए। मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने बताया कि गृहमंत्री अमित शाह ने नीति घाटी के सुमना में ग्लेशियर टूटने की सूचना का तत्काल संज्ञान लिया है। उन्होंने इस घटना को गंभीरता से लेते हुए उत्तराखंड को पूरी मदद देने का आश्वासन दिया और आईटीबीपी को सतर्क रहने के निर्देश दिए हैं। उनकी सतर्कता और संवेदनशीलता के लिए प्रदेशवासियों की ओर से आभार व्यक्त करता हूँ। सीमा सड़क संगठन के एक अधिकारी ने बताया कि चमोली जिले की नीति घाटी में मलारी के समीप सुमना चौकी से आगे ग्लेशियर के गिरने की सूचना मिली है। हालांकि बर्फबारी के कारण उस इलाके में संपर्क नहीं हो पा रहा था। इन दिनों सीमा सड़क संगठन की ओर से सड़क निर्माण के लिए वहां मजदूर लगातार काम पे जुटे हुए हैं। अधिकारी ने बताया कि घटना की सूचना मिलते ही जोशीमठ से संगठन की एक टीम मौके के लिए रवाना कर दी गई। उधर जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा है कि वो मामले पर करीबी नजर लगातार बनाए हुए हैं। उन्होंने इस बाबत एक ट्वीट भी किया है। भारत में जानलेवा coronavirus की दूसरी लहर तेजी के साथ फैल रही है। अमेरिका एक तरफ दावा करता है कि संकट की इस घड़ी में वो भारत के साथ है, वहीं दूसरी तरफ उसने भारत को कोरोना वैक्सीन का कच्चा माल देने पर रोक लगा दी है। अमेरिका का कहना है कि उसका पहला दायित्व अमेरिकी लोगों की जरूरतों को देखना है। विदेश विभाग के प्रवक्ता नेड प्राइस ने जब ये पूछा गया कि बाइडेन प्रशासन कोरोना टीके के कच्चे माल के निर्यात पर लगी रोक को उठाने के भारत के आग्रह पर कब फैसला लेंगे, तो जवाब में उन्होंने कहा, अमेरिका सबसे पहले और जो जरूरी भी है, अमेरिकी लोगों के महत्वाकांक्षी टीकाकरण के काम में लगा है। ये टीकाकरण प्रभावी और अब तक सफल रहा है। अमेरिका इस कदम से भारत में इस टीके के विनिर्माण से सुस्ती आने की आशंका बढ़ रही है। प्रवक्ता ने कहा कि अभियान बेहतर ढंग से चल रहा है और हम ये कुछ वजहों से कर रहे हैं। पहला, अमेरिकी लोगों के प्रति हमारी विशेष जवाबदेही है। दूसरा, किसी भी अन्य देश के मुकाबले अमेरिकी लोगों को इस बीमारी से सबसे ज्यादा नुकसान झेलना पड़ रहा है। अकेले अमेरिका में ही लाखों लोगों को संक्रमण हुआ है और साढ़े पांच लाख से ज्यादा अधिक मौतें हुई हैं। उन्होंने कहा कि ये न केवल अमेरिका के हित में है, बल्कि ये शेष दुनिया के भी हित में है कि अमेरिका के लोग टीका लगा सके और उन्हें टीका लगे। प्रवक्ता ने कहा कि जहां तक बाकी दुनिया की बात है, हम अपने पहले दायित्व को पूरा करने के साथ जो कुछ भी कर सकेंगे वो हम जरूर करेंगे। GoodMorningIndia की खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।